नमस्कार दोस्तों, Darbhanga Rocks में आपका स्वागत है। दरभंगा समस्तीपुर के बीच बूढ़ी गंडक पुल की अग्नि परीक्षा शुरू हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, दरभंगा समस्तीपुर के बीच जो बूढ़ी गंडक पर जो ब्रिज बना हुआ है समस्तीपुर स्टेशन के पास, उस पुल को लेकर के सुरक्षा को लेकर के सवाल उठने लगे हैं और इसको लेकर सीआरएस ने सवाल उठा दिए हैं कि इसकी सुरक्षा को लेकर के दोबारा जांच कराई जाए और दोबारा जांच कौन करेगा, वो एनआईटी से कराया जाए और उनके इंजीनियर्स आकर के चेक करें कि पुल सही है या नहीं, कि पुराना पुल है और उस पर डाउन लाइन पर परिचालन चल रहा है डबलिंग के, के बाद जब किशनपुर से दरभंगा के बीच, किशनपुर से समस्तीपुर के बीच जो है वो दोहरीकरण का काम संपन्न हुआ था। उस समय भी सवाल उठे थे कि ये जो पुल है पुराना और नीचा पुल है, ये पुल सुरक्षित है या नहीं। तो उस समय किसी तरीके से पास हो गया था, ये मंजूर कर लिया गया था। तो अब लेकिन चौरासी साल पुराने इस रेल पुल पर सीआरएस ने सवाल उठा दिया है और अब एनआईटी इसकी जांच कर रही है कि पुल मजबूत है या नहीं, पुल पर जो है परिचालन किया जा सकता है या नहीं और इसके जो चार पाए हैं वो मजबूत हैं या नहीं। मेन जो पुल ट्रेन परिचालन की जो समस्या है वो चार पायों को लेकर है और इन्हीं चार पायों की जांच होगी कि ये मजबूत है या नहीं, क्योंकि ये बहुत ही पुराना अंग्रेज़ के ज़माने का पुल है। और रेलवे का मानना है कि 2020 के अंत तक नया पुल निर्माण कर लेना था उसको, जिसके बाद पुराने पुल से ट्रेनों का परिचालन बंद कर दिया जाएगा। लेकिन नया पुल नहीं बना और पुराने पुल पर ही ये परिचालन चल रहा है। तो रेलवे की एक तरफ मंशा ये भी है कि पुराना पुल जब तक चल रहा है चलने दिया जाए, नए पुल की क्या ज़रूरत है। तो नया पुल का काम अभी तक कुछ हाथ नहीं लगा, लेकिन पुराने पुल पर ही चल रहा है मामला। उसके समस्तीपुर किशनपुर दोहरीकरण के बाद इस पुल का उपयोग जुलाई 2019 से डाउन लाइन के रूप में हो रहा है। जब ये दोहरीकरण पूरा हो गया था, जैसा कि हमने बताया, 2000 जुलाई 2019 में किसी तरह से कहा गया कि भैया इसी पर चलाया जाए ट्रेन और नया नए नया ब्रिज बनाने की ज़रूरत नहीं है, उस समय ये बात थी। बूढ़ी गंडक नदी पर दूसरा नया पुल नहीं बनने के कारण मंडल प्रशासन चाह रहा है कि अगले कुछ सालों तक इसी पर ट्रेन परिचालन हो और नया रेल पुल बनने में अभी कब काफ़ी समय लगेगा। नया पुल बनने तक पुराने पुल का डाउन लाइन के रूप में इस्तेमाल होता रहे, ये रेलवे की मंशा थी। लेकिन सीआरएस ने इसकी सुरक्षा को लेकर सवाल उठाए हैं और ये सवाल अहम भी है क्योंकि बाढ़ के दिनों में खास करके ये पुल डूब जाता है। जैसे हाया घाट के पास एक ब्रिज जो है वो अक्सर ट्रेन परिचालन बाधित होता है, वैसे यहाँ यहाँ का भी पुल जो है वो नीचा है और बिल्कुल ये गर्डर से छू जाता है पानी जब ये जलस्तर बढ़ता है। इसके अलावा जो पुराना है, चौरासी साल पुराना पाया है, तो उसको लेकर के भी सवाल उठते रहे हैं। लेकिन ये जो सुरक्षा को लेकर के जो अब सवाल उठा है, तो अब देखना होगा कि जो N I N I T जो के अधिकारी या इंजीनियर्स आएंगे और वो रिपोर्ट क्या बनाते हैं, उसी रिपोर्ट पर अब आधारित होगा कि इस पुल का इस्तेमाल आगे होगा या नहीं होगा। अगर वहाँ से दिक्कत हुई तो फिर यहाँ पर ये मामला अटक सकता है। और दोहरीकरण का जो ये लाइन चालू हुआ है और इस पर जो परिचालन चल रहा है बूढ़ी गंडक पर, ये बाधित हो सकता है। तो फिर जो है वो सिंगल लाइन पर वहाँ पर काम होने लगेगा और जब तक कि नया पुल नहीं बनेगा तब तक की स्थिति जस की तस बने। तो पुल की समस्या इस छोटे से चौंतीस, पैंतीस या चालीस किलोमीटर के अंदर स्ट्रेच में आ रही है। इससे पहले भी पाँच पुल जो पुराने पुल हैं उनको किशनपुर और थलवारा के बीच में जो पाँच बड़े पुल हैं उसमें कई पुल तो उनका तो निर्माण हो गया ये, जैसे यहाँ पर ये दो पुल का निर्माण लगभग कंप्लीट है, लेकिन कई पुलों को का जो डाउन लाइन का निर्माण है वो होना बाकी है। ऐसे में देखना होगा कि पुराने पुल पर ही क्या दोहरीकरण का परिचालन किया जाएगा या फिर नए पुल के बाद दोहरीकरण का परिचालन होगा। इसको लेकर के अभी ऊहापोह की स्थिति है और स्थिति क्लियर नहीं है कि रेलवे क्या चाहता है। तो अब देखना होगा आने वाले दिनों में कि पुराने पुल पर ही दोहरीकरण का परिचालन होगा या फिर नया पुल बनाकर ही दोहरीकरण का की लाइन चालू होगी, ये देखना अभी बाकी है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। कुछ और वीडियो के साथ हाजिर होंगे। आप देखते रहिए Darbhanga Rocks और हमारा सहयोगी बिहार ऑन स्पॉट भी। शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।